राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल indianmomslifestyle में। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। दोस्तों, हिंदू धर्म में कार्तिक महीने का विशेष महत्व होता है और इसी महीने में भगवान विष्णु और तुलसी जी की पूजा का भी विशेष महत्व होता है और इस महीने में तुलसी की पूजा विशेष फलदायी भी होती है। तुलसी जी की नियमित पूजा से घर में माँ लक्ष्मी के साथ साथ भगवान विष्णु जी का भी वास होता है। कार्तिक के महीने में पूर्णिमा इस साल कब पड़ रही है और किस दिन मनाई जाएगी, साथ ही आपको इस दिन क्या कर, कार्य करना है और कौन सा उपाय करना है, आपके घर में माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहे, यह वीडियो आज इसी विषय पर आधारित है। तो ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगी, लेकिन उससे पहले आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा 8 नवंबर मंगलवार को पड़ रही है और पूर्णिमा तिथि की शुरुआत 7 नवंबर को शाम चार बजकर पंद्रह मिनट से हो रही है। वहीं पूर्णिमा तिथि की समाप्ति 8 नवंबर को शाम चार बजकर इकतीस मिनट पर होगी। ऐसे में उदया तिथि के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा का व्रत 4 नवंबर को रखा जाएगा। कार्तिक माह को सभी महीनों में सबसे शुभ फलदायी माना गया है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन जो व्यक्ति किसी पवित्र नदी में स्नान और दान पुण्य करता है तो उसे इस पूरे महीने की गई पूजा पाठ के बराबर फल मिलता है। कार्तिक का महीना भगवान विष्णु का अत्यंत प्रिय महीना है। कार्तिक पूर्णिमा को देव दीपावली के नाम से भी जाना जाता है। मान्यता है कि कार्तिक माह में भगवान विष्णु ने मत्स्य अवतार लिया था। तो आइए जानते हैं कार्तिक पूर्णिमा का महत्व और इस दिन क्या करना चाहिए और पूजा विधि। तो सबसे पहले मैं आपको बता रही हूँ कि कार्तिक पूर्णिमा का महत्व क्या है। कार्तिक पूर्णिमा को त्रिपुरी पूर्णिमा भी कहा जाता है। मान्यता के अनुसार इस दिन भगवान शिव ने त्रिपुरासुर का वध किया था। त्रिपुरासुर के वध से प्रसन्न होकर देवताओं ने काशी में अनेक दिए जलाए, इसलिए इसे देव दीपावली भी कहा जाता है। तो चलिए जान लेते हैं देव दीपावली के दिन दीपदान कैसे करा जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन प्रदोष काल में किसी नदी, तालाब में दीपदान करने का विशेष महत्व माना जाता है। इस दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में किसी नदी या तालाब में दीप प्रज्वलित करके प्रवाहित कर दें। ऐसा कहा जाता है कि दीपदान करने से घर परिवार में सुख समृद्धि आती है। तो दीपदान का अर्थ होता है अंधेरे में उजाला करना, यानी कि जब भी आप दीपदान करें तो आप सुबह ब्रह्म मुहूर्त में करें, यानी सूर्योदय के पहले जब उजाला ना हुआ हो। और शाम को जब दीपदान करें तो आप सूर्यास्त के बाद जब दोनों पहर मिलते हैं उस टाइम दीपदान किया जाता है।
तो चलिए अब मैं बताती हूँ कि कार्तिक पूर्णिमा को पूजा किस प्रकार करनी है, पूजा विधि क्या है। तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन देव दीपावली भी मनाई जाती है। ऐसे में इस दिन शाम को नदी या तालाब के किनारे दीपदान तो जलाया ही जाता है और साथ ही में सुबह के टाइम कार्तिक पूर्णिमा के दिन सुबह उठकर नित्य कर्म से निवृत्त होने के बाद किसी पवित्र नदी में स्नान कर सकें तो बहुत अच्छा है। और अगर नदी में नहीं जा सकते हैं स्नान के लिए तो आप घर में ही स्नान के पानी में थोड़ा सा गंगा जल मिक्स कर लीजिए और उसी से स्नान कीजिएगा। और अगर नदी में जाते हैं नहाने तो हाथ में कुशा, उंगली में कुशा पहन लीजिए, उससे जो है बहुत शुभ माना जाता है। स्नान के बाद व्रत का संकल्प लिया जाता है। इसके बाद भगवान विष्णु और तुलसी जी के समक्ष दीपक जलाया जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन दी, धूप, दीप, नैवेद्य से भगवान विष्णु की पूजा और आरती की जाती है। इस दिन विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना बहुत शुभ माना जाता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन चंद्रोदय के समय चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है और इसके बाद व्रत का पारण किया जाता है। कार्तिक मास में तुलसी जी की पूजा का विशेष महत्व होता है। ऐसे में कार्तिक पूर्णिमा के दिन निश्चित रूप से तुलसी जी की पूजा करनी चाहिए। कार्तिक पूर्णिमा पर माँ लक्ष्मी की पूजा के बाद तुलसी जी के समक्ष दीपक और घी का दीपक जरूर जलाना चाहिए। लक्ष्मी जी का विशेष आशीर्वाद पाने के लिए कार्तिक पूर्णिमा के दिन ये उपाय आप ज़रूर करें कि तुलसी जी की पूजा, क्योंकि इस महीने बहुत ही फलदायी होती है। ऐसे में कार्तिक पूर्णिमा के दिन शाम के वक्त तुलसी जी की जड़ में घी का दीपक ज़रूर जलाएं और माता तुलसी को श्रृंगार का सामान भेंट करें। तो श्रृंगार के सामान तो आप जानते ही होंगे, सिंदूर, बिंदी, चूड़ी, ये सभी चीज़ें जो श्रृंगार के सामान होती हैं वो भेंट करें। और इसी के साथ ही तुलसी जी की जड़ की जो मिट्टी होती है वो माथे पर तिलक के रूप में लगाएं। घर में जितने भी लोग हैं सभी के माथे पर ये तुलसी जी की जड़ का मिट्टी का तिलक लगाएं। इससे जो है लक्ष्मी जी की विशेष कृपा और आशीर्वाद मिलता है। तो ये थी जानकारी कार्तिक पूर्णिमा से संबंधित कि हम कार्तिक पूर्णिमा किस दिन मनाएं और इसकी पूजा विधि क्या है, महत्व क्या है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।